हलो इस्ट्रेंट वेलकम टू बैक माई यूटूब चेनल डिकलाइफर श्टडी में आपका स्वागत है तो चलिए कैसे हैं आप लोग तो चलिए घर पे होंगे और स्वस्त होंगे तो चलिए जैसा के बिहार विद्याले पड़िक्छा समीती ने सुलालाख जो छात्र छात्राओं का जो रिजल्ट है बहुत ही जल्द परकासित होने वाला है तो चलिए आज देख सकते हैं जो न्यूज 18 बिहार है उसके माध्यम से यहाँ पे क्या निकल कर आया है और किसनी रिजल्ट आ रहा है तो 100% अठेंटिक न्यूज के साथ हमारा च सकता है इंटर का रिजल्ट देख सकते हैं कि सुत्रों के मतावित जो इंटर का जो रिजल्ट है वह 17 मार्च तक परकासित किया जा सकता है देख सकते हैं कि बिहार बोड बिहार बोड में यूद अस्थर पर रिजल्ट चर रही है मतलब लाश्ट चरन पर रिजल्ट चर रह में कुल देख सकते हैं 16,48,000 पड़िछार्थी सामिल हुए थे देख सकते हैं इस वार जो इंटर पड़िछा है उसमें 16,48,000 पड़िछार्थी सामिल हुए थे देख सकते हैं सामिल में से एक फरवरी से 14 फरवरी तक जो एकजाम था वह करवाई गई थी तो चलिए विस्तार पुर्वक देखेंगे फ्रेंग तो वीडियो में बने रहे तो चलिए जैसा कि देख सकते हैं कि हिंदुस्तान का जो आर्टिकल्स न्यूज है आज का देख सकते हैं हिंदुस्तान पेपर में क्या बताया गया है आज का हिंदुस्तान आर्टिकल्स न्यूज है तो चलिए विस्तार पुर्वक इसको देखते हैं देख सकते हैं कि BACV 12th Class Result 2022 बिहार विद्ध्याले पडिक्षा समीती पटना की इंटर देख सकते हैं इंटरमीडियेट वार्सिक पडिक्षा 2022 की उत्तर पुष्तिकाओं का मुल्यांकन कार्य पूरा होने के बाद अब सोंबार 14 मार्च देख सकते हैं 14 मार्च को टोपर्स का इंटर्वियू होगा देख सकते हैं जो मंडे को है 14 मार्च को देख सकते हैं कि टोपर का इंटर्वियू होगा शुरू कर दिया जाएगा कि जो टोपर्स का इंटर्विव और रिजल्ट का जो अंतिम चरण है उसके लिए दो या तीन दिन या चार दिन में निप्टाया जा सकता है तो इस हिसाब से हम लोग कह सकते हैं देख सकते हैं कि इस हिसाब से देखा जाए तो 16 या 17 मार्च बिहार बोर्ट बरहमी परिच्छा का परिअधा कर सकता है ना भुले हाला कि BACB ने बराहमी परिच्छा का पडिमान घोंसित करने की तीथी को लेकर अभी अधिकारी का एलान नहीं किया है मतलब अधिकारी का एलान Sw suspicion किया है कि सोला को घोंसित कि जाएगा कि 70 को देख सकते है लेकिन इंटर के नतीजे बहुत ही जल्द जारी कर दिया जा सकते हैं देख सकते हैं कि बिहार बोड इंटर वार्षिक परिच्छा 2022 उत्तर पूस्तिकाओं का मुल्यांकन पूरा होने के लिए किंदर धिच्छाक ने 11 मार्ष यानी देख सकते हैं यानी आज किंदर परुपस्तित रहने की निर्देश दिया है मतलब 11 मार्ष तक जो लास्ट डेट था वह बोड उपिस को पेश करना था सब वहाँ पे कोपी ले जाकर साथ ही बोड ने रिजल्ट से जुड़े सभी जरूरी दस्तावेजों को बोड भेजने के निर्देश दिया था देख सकते हैं कि जो रिजल्ट का दस्तावेज है वह बोड उपिस में जमा करने की 11 मार्ष ती थी थी चलिए तो चलिए बोड सुत्रों के अनुसार देख सकते हैं कि यहां पर बीए सी वी ट्वेल्थ रिजल्ट 2 2022 पीहार बोड बाराहमी का पड़िच्छा टॉपर्स को सोम बार से सुरू होगा इंटर्व्यू देख सकते हैं टॉपर्स का जो इंटर्व्यू है वह सोम बार से सुरू होगा यानि 17 मार्च तक देख सकते हैं 17 मार्च तक result घोंसित होने की संभाबना है देख सकते हैं बिहार बोर्ट यह confirm date नहीं बताया फ्रेंग कि 17 March को ही जारी हो जागा यह एक देख सकते हैं कि संभाबना के अनुसार बिहार बोर्ट कहा है कि 17 March तक जो 12th class का result है और वह परिमान घोसित किया जा सकता है देख सकते हैं यहां confirm date को नहीं जारी करकर बताया है तो चलिए हो सकता है आपको 16 March का भी आ सकता है तो चलिए हमारे वीडियो को लाइक करके सेर कर दे फ्रेंट और पलपल की अपटेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और बैल आइकन प्रेस करना ना भूले तुछ चलिए